Hello friends, journalist Guru channel में आपका स्वागत है। मैं हूं Saurabh Kaushik. आज हम बात करेंगे Journalist Guru में Tripura की। आज का हमारा टॉपिक है Tripura में बवाल क्यों। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि Journalist Guru चैनल में हम आपके सामने करंट अफेयर्स, नॉलेज और उसके अलावा एजुकेशनल वीडियोस लाते रहते हैं। आज का हमारा टॉपिक Tripura से रिलेटेड है। Tripura आजकल इंडिया में और दुनिया भर में जो है सुर्खियों में छाया हुआ है और उसका रीज़न है वहाँ पर जो अभी हाल में जो तनाव हुआ, जो टेंशन हुई, धारा 144 लगी। तो Tripura में ऐसा क्या हुआ था और वो क्यों हुआ, हम इसका थोड़ा सा बैकग्राउंडर जानना चाहेंगे। अगर आप इस Video को शुरू से लेके अंत तक देखते हैं तो आपको Tripura इशू पे पूरी तरीके से क्लैरिटी आ जाएगी। साथ ही साथ Bangladesh से जो Tripura का जो रिलेशन है वो भी आपको काफ़ी हद तक जो है वो क्लियर हो जाएगा कि Bangladesh में जो होता है उसका Tripura में क्यों असर पड़ता है और Bangladesh के लोग भी Tripura में इंटरेस्ट क्यों लेते हैं। ये सारी बातें आपको इस Video में क्लियर हो जाएंगी। आप हमारे इस Video को शुरू से लेके अंत तक ज़रूर देखिएगा। हर Video में हम एक सवाल पूछते हैं और उसका सही उत्तर अगले Video में दिया जाता है और एक लकी विनर को मिलता है journalist Guru branded coffee mug. तो चलिए फिर शुरू करते हैं हमारा आज का Video. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि Tripura में हाल ही में थोड़ी बहुत वायलेंस की रिपोर्ट आई है। ऐसा कहा जा रहा है कि जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है उनकी प्रॉपर्टीज़ को, उनके शॉप्स को और उनके जो पूजा के स्थल हैं जैसे कि मॉस्क हैं, उनको टारगेट किया गया है। हल्का फुल्का मस्जिदों को डैमेज भी किया गया है। कई रिपोर्ट्स में तो कहा जाता है कि मस्जिदों को बहुत ज़्यादा डैमेज किया गया है। लेकिन हमारा जो आज का इशू है वो ये है कि Tripura में भला ये सब क्यों हो रहा है। हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि Tripura में भला Bangladesh में जो हुआ उसका रेपरकशन हमें Tripura में क्यों देखने को मिला। तो इस बात को समझने के लिए पहले हम जो रिसेंट में हुआ है उसे समझ लेते हैं। दरअसल 15 अक्टूबर को Bangladesh में कई जगह पर दुर्गा पूजा जो लोग सेलिब्रेट कर रहे थे, दुर्गा पूजा के पंडालों पे और दुर्गा पूजा सेलिब्रेट कर रहे लोगों पर जो है वो हमला किया गया। वहाँ पर जो है hindu गॉड और गॉडेसेस की जो मूर्तियाँ हैं, देवी देवताओं की मूर्तियाँ, उनको भी तोड़ा गया। उसके बाद जो है वहाँ पर काफ़ी टेंशन हो गई, कुछ लोगों की उसमें मौत भी हुई और पुलिस फायरिंग में जो है जो, जो लोग दंगाई जो थे उनकी भी कुछ लोगों की मौत हुई। तो कुल मिलाकर के जो है hindu और muslim दोनों ही कम्युनिटी के लोग उसमें मरे। और वहाँ पर लेकिन जो, जो भी कुछ हुआ वहाँ की गवर्नमेंट ने उस पर स्ट्रिक्ट एक्शन लिया और साढ़े चार सौ लोग जो हैं आज हवालात में हैं। और उस मामले की वहाँ की जो प्राइम मिनिस्टर है शेख हसीना, उन्होंने कमेंडेबल जॉब किया। ऐसा लोग कह रहे हैं कि इतनी बड़ी गिरफ्तारियाँ, साढ़े चार सौ लोग जो है किसी दंगे में नॉर्मली आप देखते नहीं हैं कि एक दो शहर में दंगा और साढ़े चार सौ लोगों को हिरासत में ले लिया जाए। तो शेख हसीना ने का जो रवैया वहाँ पर जो लगा है वो काफ़ी कड़ा लगा है दंगाइयों पर। लेकिन ये बात तो हुई 15 अक्टूबर और उसके बाद के वीक में। उसके बाद 26 अक्टूबर को Bangladesh में जो हुआ था उसके विरोध में रैली निकल रही थी Tripura में, और उसमें जो है जो माइनॉरिटी कम्युनिटी की जो शॉप्स हैं या उनके जो पूजा के स्थल हैं या मॉस्क हैं, उन पे जो है थोड़ा बहुत हमला किया कुछ मिसक्रिएंट्स ने इंडिया में, और उसके बाद Tripura में टेंशन हो गई। Tripura में बाद में फिर धारा 144 भी लगी। हालांकि पुलिस और प्रशासन कह रहा है कि वहाँ पर सिचुएशन अंडर कंट्रोल है। पर Comilla और Noakhali ये एरिया हैं Bangladesh के, वहाँ पर दुर्गा पूजा में हमला हुआ था। दुर्गा पूजा जो लोग मना रहे थे वहाँ पर उन पर हमला हुआ था, और उसका रेपरकशन हमने भला Tripura में ही क्यों देखा, वो अब हम जानेंगे। तो दोस्तों, इस चीज़ को समझने के लिए कि Tripura में रह रहे लोगों और Bangladesh में रह रहे लोगों का आपस में क्या रिलेशन है, हमें थोड़ा सा हिस्ट्री में थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा और हम जाएंगे 75 साल पीछे। 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग ने डायरेक्ट एक्शन डे का ऐलान किया था। डायरेक्ट एक्शन डे क्या था, आप में से जो लोग नहीं जानते हम बता दें कि मुस्लिम लीग का कहना था कि अब शुरुआत करो, जब तक पाकिस्तान ना बने तब तक सड़कों पे उतरो और लड़ करके पाकिस्तान लो, हमें पाकिस्तान चाहिए। ये मोहम्मद अली जिन्ना का कहना था, मुस्लिम लीग का कहना था। और 1946 में जो है 16 अगस्त को कलकत्ता में सबसे बड़ा जुलूस निकला और इसके बाद जो इस जुलूस के बाद मारकाट हुई और इसमें बड़ी तादाद में लोग मरे। ऐसा कहा जाता है कि लगभग दस हज़ार लोग जो हैं हिंसा में मरे, और हिंसा में मरने वाले लोगों में hindu और muslim दोनों ही थे, या द ग्रेट कैलकाटा राइट्स के नाम से भी जाना जाता है। और ये कत्लेआम जो है ये 3-4 दिन तक लगातार चला और पुलिस और प्रशासन इसे कंट्रोल नहीं कर पाए, इसे कंट्रोल करना बहुत मुश्किल था। तो ये तो 4 दिन की बात थी, जो 4 दिन 16 अगस्त से 19 अगस्त तक ही हुआ। उसके बाद काफ़ी हद तक कलकत्ता में नॉर्मलसी आ गई थी। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि communal सिचुएशन जो है वो बहुत सेंसिटिव सिचुएशन होती है, अगर वो समय पे कंट्रोल नहीं की जाए तो वो स्प्रेड आउट होने के उसके चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। उसके बाद से कलकत्ता के अलावा देश के बाकी हिस्सों में थोड़े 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 करके राइट्स होने लगे और डिमांड मुस्लिम लीग की थी कि पाकिस्तान बनाओ। एक तरीके से मुस्लिम लीग की ब्लैकमेलिंग टेक्निक थी कि जब तक पाकिस्तान नहीं बनेगा तब तक हम जो है हिंसा करते रहेंगे। तो उसके बाद अगर हम आते हैं अक्टूबर के महीने में, सेम साल 1946 में 10 अक्टूबर यानी कि लक्ष्मी पूजा का दिन, इस दिन जहां hindu लोग बंगाल में बहुत बड़ी तादाद में hindu लोग अपनी लक्ष्मी पूजा में बिजी थे, उसी दिन जो है Noakhali, Noakhali एक एरिया है, एक डिस्ट्रिक्ट है Bangladesh में जो आज भी है। Noakhali और Comilla, इन दोनों डिस्ट्रिक्ट्स में हिंदुओं पर अटैक शुरू हुआ, हिंदुओं की प्रॉपर्टीज़ पर अटैक शुरू हुआ और एक बहुत बड़ा मैसेकेयर हुआ। इसे कई लोग जेन, hindu जेनोसाइड भी कहते हैं। और इसमें आंकड़ा तो किसी के पास भी नहीं है कि कितने hindu मारे गए, लेकिन इसमें बर्बरता बहुत ज़्यादा थी। बर्बरता इसलिए थी कि बहुत बड़ी तादाद में हिंदूज़ को muslims में कन्वर्ट कर दिया गया और फोर्सफुल कन्वर्जन थी। आप इंटरनेट पे जाके Noakhali Riots 1946 के बारे में जान सकते हैं। और Noakhali Riots जैसे 10 अक्टूबर को शुरू हुए और वो फैलते गए फैलते गए। और ये राइट्स जो है इस तरीके के राइट्स नहीं थे कि दो कम्युनिटी लड़ रही थी, ये एक तरीके का जेनोसाइड या मैसेकेयर था जो कि हिंदुओं का हो रहा था। ये 1946 अक्टूबर में, एक और बार आपको बोल रहा हूँ, आप जाकर के इंटरनेट पे चेक कर सकते हैं इसके बारे में। जब Noakhali Riots चल रहे थे तो महात्मा गांधी को भी समझ में आ गया कि सिचुएशन जो है वो बहुत ख़राब हो चुकी है और उनको कुछ करना पड़ेगा इसे रोकने के लिए। तो महात्मा गांधी भी वहाँ पर एक महीने बाद पहुँच गए। वो नो Noakhali में रहे। चार महीने तक महात्मा गांधी कोशिश करते रहे कि किसी तरह वहाँ पर जो है hindu कम्युनिटी के लोगों को बचाया जा सके, वहाँ पर दंगा रुकवाया जा सके, लेकिन कुछ ज़्यादा फ़ायदा हुआ नहीं। हज़ारों की तादाद में, वैसे तो आंकड़ा किसी के पास नहीं है कि कितने लोग मरे, और ऑफिशियल और अनऑफिशियल एस्टिमेट्स जो है वो hindu कन्वर्जन का डाटा, यानी कि जो लोग hindu से muslim में कन्वर्ट हुए वो बाईस हज़ार से लेके एक लाख लोगों से ज़्यादा का बताते हैं। लेकिन ज़्यादातर लोग जिन्होंने Noakhali Riots के बारे में स्टडी किया उन लोगों ने यही किया कि मेजॉरिटी hindu पॉपुलेशन जो है उसे वहाँ पे islam में फोर्सफुली कन्वर्ट करा दिया गया था। और जो वहाँ से बच के निकले वो जाके सेटल हुए सबसे पहले West Bengal में, फिर आसाम में और आसाम के बाद Tripura में। और यहाँ पर एक बात बहुत अहम हो जाती है कि एंड में महात्मा गांधी ने भी होप छोड़ दी। चार महीने तक कोशिश करने के बाद मार्च 1947 आते आते जब महात्मा गांधी को भी लगने लगा कि अब कुछ नहीं हो सकता है, पाकिस्तान बनेगा और इन लोगों की जान खतरे में है, तो महात्मा गांधी ने खुद ही उन लोगों से कहा कि अगर आप जीना चाहते हो तो Noakhali छोड़ करके चले जाइए। तो Noakhali और Comilla, Comilla उसके बगल का डिस्ट्रिक्ट है, उसमें भी लगभग वही सिचुएशन थी, लेकिन Noakhali का मैसेकर नाम से इसको जाना जाता है। Noakhali और Comilla जो है इसका Tripura से पुराना नाता है। दरअसल Tripura जो है वहाँ पर एक राजशाही थी, माणिक्य राजा होते थे मध्यकालीन युग तक, यानी कि मैं आपसे 14, 15, 16, 17 सेंचुरी की बात कर रहा हूँ। उस समय वहाँ पर Manikya Dynasty थी। माणिक्य राजा जो है उन लोगों का एरिया Noakhali और Comilla ये दोनों भी उनकी टेरिटरी में आते थे, तो ये उनका एरिया था और वहाँ पर उनकी ज़मींदारी भी थी।
अगर हम फिफ्टीन सेंचुरी का ग्रंथ उठाएं rajmala, rajmala जो है क्रॉनिकल है जिसमें कि Tripura की हिस्ट्री लिखी गई है। फिफ्टीन सेंचुरी से पहले का हमारे पास कोई ज़्यादा रिटर्न रिकॉर्ड नहीं है, और जो जिन्हें कि आप क्रॉनिकल या गाथाएं कहते हैं, उनके मुताबिक rajmala में 179 पुराने राजाओं के बारे में लिखा गया है जो कुषाण युग से लेकर के, जो कुषाण काल से लेकर के फिफ्टीन सेंचुरी तक हुए। तो इसकी थोड़ी ऑथेंटिसिटी पे भी हालांकि लोग, मतलब कई बार लोग यकीन नहीं करते हैं, लेकिन rajmala से इतना ज़रूर एस्टेब्लिश हो जाता है कि Noakhali और Comilla का जो एरिया है, जहाँ पर अभी हाल फिलहाल में दुर्गा पूजा के दौरान जो है हिंदुओं पे हमले हुए थे, ये भी माणिक्य राजाओं के अंडर ही आता था। तो माणिक्य राजा उन्होंने अपना रेवेन्यू बढ़ाने के इरादे से कि अपना रेवेन्यू कैसे बढ़ाया जाए, क्योंकि Tripura के tripuri लोग तो वहाँ रह ही रहे थे, उन्होंने बंगाली लोगों को Noakhali, Comilla और बाकी जगह से यहाँ पर बसाया। तो Tripura की पॉपुलेशन में जो आज की तारीख में आपको 9% muslims मिलते हैं, वो ज़्यादातर वो लोग हैं जिन्हें कि बसाया गया था माणिक्य राजाओं के द्वारा, क्योंकि माणिक्य राजा जो है वो खेती को बढ़ावा देना चाहते थे, तो खेती को बढ़ावा देने के लिए उन्होंने बुलाया muslims को, और एडमिनिस्ट्रेशन जो है अपना एडमिनिस्ट्रेशन उनका चला पाए लोग और उनको काबिल लोगों की ज़रूरत थी, तो उसके लिए उन्होंने बुलाया तो बंगाली hindu और बंगाली muslim, इन दोनों को माणिक्य राजाओं ने कुछ तादाद में Tripura में बसाया था। अब अगर हम उसके आगे आते हैं, जब 1946 में पहले ग्रेट कलकत्ता किलिंग्स हुई और फिर उसके बाद Noakhali Riots हुए, तो देश में बहुत communal एटमॉस्फेयर हो गया। जो hindu वहाँ से निकले तो 1947 से 1951 के बीच में बहुत ज़्यादा Hindus जो हैं वो Tripura जाकर के बसने लगे। Tripura की आबादी डबल हो गई, छः लाख दस हज़ार जो हैं वहाँ पर रेफ्यूजी पहुँच गए 1947 से 1951 के बीच में, और ये ज़्यादातर बंगाली hindu थे। अब 1941 की अगर हम बात करें तो Tripura की आबादी में 24.09% muslims थे। वहीं अगर हम 1971 की बात करें, यानी कि 30 साल, यानी कि इन 30 साल के बीच में पार्टीशन हुआ, तो 1941 से 1971 के बीच में 6.68 muslim रह गए थे Tripura में। और Noakhali की अगर हम बात करें तो 95.45% muslim वहाँ रहते हैं आज की तारीख में, और 4.52% hindu रहते हैं वहाँ पर आज की तारीख में। यानी कि मैं Noakhali का इसलिए जिक्र कर रहा हूँ क्योंकि अभी प्रेजेंट फसाद सारा Noakhali से शुरू हुआ है। Noakhali में जो है वो टारगेट किया गया था दुर्गा पूजा पंडालों को, और उसके बाद ही ये सारा मामला आगे बढ़ा था।
वहीं अगर हम tripuri लोगों की बात करें तो 1941 में 62.06% Tripura के इंडिजिनस लोग, जिन्हें कि हम कहते हैं इंडिजिनस फ्रंट ऑफ Tripura जो है जिनके लिए फाइट कर रहा है, मैं उनकी बात कर रहा हूँ, 1941 में 62.06% वहाँ पर जो है वो tripuri लोग थे और 2011 साल 2011 आते आते वो महज 31.78% रह गए। यानी कि tripuri लोग आज की तारीख में वहाँ माइनॉरिटी में हैं। बंगाली लोग जो हैं वो 60% से ज़्यादा हैं। उन बंगाली लोगों में 8 या 9% के लगभग जो हैं वो muslim बंगाली है और उन्हीं को अभी इस समय जो है कुछ लोग टारगेट करने की कोशिश कर रहे हैं और कुछ मिसक्रिएंट्स जो हैं वो माहौल ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अब हम बात करते हैं प्रेजेंट पॉलिटिकल सिचुएशन की Tripura में, क्योंकि जो वायलेंस हुई है उसको कई लोग पॉलिटिकल एंगल से भी देख रहे हैं। IPFT यानी कि इंडिजीनियस फ्रंट फॉर Tripura, ये जो है एक पॉलिटिकल पार्टी है। इंडिजीनियस फ्रंट ऑफ Tripura जो है वो लोगों के लिए लड़ रही है, tripuri लोगों के लिए, जो कि वहाँ की ओरिजिनल पॉपुलेशन थी, जो कि आज की डेट में बहुत ज़्यादा घट करके, मतलब पिछले सेंसस के साथ 31.78% महज रह चुके हैं। आज की तारीख में जो वहाँ पर मुख्यमंत्री हैं जो bjp से हैं वो भी बंगाली हैं। तो IPFT से अलायंस किया था bjp ने और bjp IPFT से अलायंस करने की वजह से काफ़ी एडवांटेज में रही। और अगर हम पॉलिटिकली Tripura को देखते हैं, आज़ादी के बाद से वहाँ पर जितने भी इलेक्शन हुए हैं जब से वो स्टेट बना है, तो आधे से ज़्यादा समय तो वहाँ कम्युनिस्ट पार्टी का रूल रहा है और उसकी जगह जो है, जो bjp को बड़ी सक्सेस मिली साल 2018 में जब विधानसभा के इलेक्शन हुए और bjp को उसमें जो है एक क्लियर मेजॉरिटी मिली। लेकिन इस मेजॉरिटी में IPFT का भी बहुत बड़ा रोल था, जिन्होंने bjp के साथ अलायंस किया था। तो 2018 में bjp सरकार आने के बाद अगर आप 2019 में आते हैं और फिर 2020 में आते हैं और वहाँ तब के घटनाक्रम देखते हैं तो उसमें काफ़ी सिचुएशन कॉम्प्लेक्स हो गई है वोटर्स के लिए Tripura में। अगर आप Tripura के एंगल से बात करते हैं, उसका रीज़न है कि उसके बाद एनआरसी भी आया था और फिर सीएए भी आया। अब सीएए आ जाने के बाद वहाँ पर जो बंगाली कम्युनिटी के लोग हैं, ऐसा माना जा रहा है कि वो काफ़ी खुश हैं, क्योंकि जो 1971 के बाद भी जो बंगाली कम्युनिटी के लोग आए हैं उनको भी वहाँ पर जो है वो नागरिकता मिल जाएगी। और यहाँ पर हम आपको बता दें कि Bangladesh वॉर के टाइम जो है लगभग 10 लाख से ज़्यादा लोग वो Tripura में बंगाल की तरफ से आए थे, जिसमें ज़्यादातर hindu थे। और जो बाद में आए हैं, जो 2014 तक आए हैं, वो भी अपनी नागरिकता क्लेम कर सकते हैं इंडिया की।
अब Bangladesh में जो है, अगर हम बात करें, Bangladesh में जो है वो सिमिलर 8.6 परसेंट के अराउंड हिंदू हैं, Tripura में 8.6 परसेंट के अराउंड muslim हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि माणिक्य राजा जो थे, माणिक्य राजा का जो किंगडम था वो किंगडम जो है Bangladesh के Noakhali और Comilla एरिया में भी था। तो इसीलिए अब जब हम सिचुएशन समझने की कोशिश करते हैं, Noakhali और Comilla में हिंदुओं को जब टारगेट किया गया तो यहाँ पर जो है कुछ मिसक्रिएंट्स ने जो टारगेट करने की कोशिश करी muslim प्रॉपर्टीज़ को या muslims को, और ऐसे करने के पीछे क्या वजह है, वो वजह अगर हम पॉलिटिकल एंगल से समझें तो वो ये है कि टीएमसी जो है वो कम्युनिस्ट पार्टी को ना उसने बंगाल में तो रिप्लेस कर ही दिया, साथ ही साथ अब Tripura में भी रिप्लेस कर रही है, वो बंगालियों में पॉपुलर होती जा रही है। अब सीएए आ जाने के बाद, अब अब bjp के एंगल से एक बार सिचुएशन को समझिए, तो सीएए के आ जाने के बाद एक नया एंगल ये आया कि Tripura के जो ओरिजिनल लोग थे वो तो एक तरीके से bjp से नाराज़ हो ही गए, क्योंकि अब एक तरीके से क्लियर हो गया है कि बंगालीज़ को वहाँ पर नागरिकता मिल जाएगी और वो रहेंगे भी, और जो बंगालीज़ जो हैं उसमें दबदबा बढ़ता जा रहा है टीएमसी का, तो bjp जो है उसके लिए अब दिक्कत की बात आ रही है। तो अब यहाँ पर एक मत ये भी एक कैलकुलेशन है कि अब जो बंगाली हैं उनमें भी किसी तरह hindu बंगाली और muslim बंगाली वाली अगर बात आ जाती है, अगर कोई muslim बंगालीज यहाँ बाद में आए हुए हैं तो उन्हें तो सीएए कानून के तहत नागरिकता मिल नहीं सकती, या hindu Bengal with in Bengali community अगर hindu muslim का डिवाइड होता है तो पॉलिटिकल सिचुएशन काफ़ी चेंज हो जाती है। तो bjp जो है एक, एक तरीके से बंगाली hindus जो हैं उन पर bjp की कमांड जो है वो बढ़ सकती है। और वहीं पर जो है जो tripuri लोग हैं और जो IPFT है उसको देखना पड़ेगा कि वो किसके साथ अलायंस करे और कैसे इस पॉलिटिकल पूरी सिचुएशन को जो है वो मैनेज करे। तो दोस्तों ये था हमारा Video आज का Tripura के बारे में कि Tripura में जो इशू है उसके बारे में। अब हम आपको बताएंगे पिछले Video में पूछे गए सवाल का जवाब। पिछले Video में हमने आपसे पूछा था कि इंडोनेशिया में बाली में कितने परसेंट hindu रहते हैं, तो उसका सही जवाब है 87%, और ये सही जवाब दिया है राकेश शर्मा ने भोपाल से। राकेश जी, आप तक journalist Guru branded coffee mug पहुंच जाएगा। अब बारी है आज के सवाल की। आज का हमारा सवाल बहुत सीधा साधा और सिंपल है। आप इस सवाल का जवाब हमें कमेंट बॉक्स में दीजिए। कमेंट बॉक्स में से हम एक लकी विनर का नाम निकालेंगे और उस लकी विनर को मिलेगा journalist Guru branded coffee mug, और लकी विनर का नाम जो है वो हम अगले Video में अनाउंस करेंगे। तो आज का हमारा सवाल है कि Bangladesh के वो कौन से दो इलाके हैं जो कि माणिक्य राजाओं के अंडर आते थे Tripura में जब Manikya Dynasty थी।
तो फ्रेंड्स, हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करिए। अगर आपको ये Video पसंद आता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और हमें ये ज़रूर बताइए कि आप किन टॉपिक्स पे Video देखना चाहते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you.